गुजरात के पाटिदार और दलित समुदाय के बीच क्यों हुआ विवाद? आखिर हार्दिक पटेल और जिगनेश मेवाणी क्यों आए आमने सामने? गुजरात चुनाओं के दोरान परवान चड़ी हार्दिक पटेल और जिगनेश मेवानी की दोस्ती में तरार की खबरें सामने आ रही है बताया जा रहा है कि पाटिदार और दलितों के बीच एक जमीन को लेकर हुए बिवाद के बाद दोनों आमने सामने आ गए हैं दुरसल एहमदाबाद के गीतापुर गाओं में पांच परिवार आवास्ये प्लोट के आवंटन को लेकर विरोध कर रहे हैं इतना ही नहीं इसको लेकर इन परिवारों ने धरना भी देना शुरू कर दिया है वहीं दलित नेता और वटगाम सीट से निर्दलिये विधायक जिगनेश मेवानी ने न सर्फ प्रतरशनकारियों का समर्थन किया बलकि उनसे मिलने भी पहुँच गए उदर इलाके के पाटिदार समाज ने भी इसे ग्राम पंचायत की जमीन बताते हुए दलितों को देने का विरोध कर दिया इतना ही नहीं इसके खिलाफ पाटिदार भी धरने पर बैट गए जिसका समर्थन पाटिदार नेता हार्दिक पठेलने कर दिया पूरे मामले पर ट्वीट करते हुए हार्दिक ने लिखा एहमदाबाद के गीतापुर गाउं में गुंडों ने गाउं की जमीन पर कबजा कर लिया जिसका विरोध गाउं के लोगों ने किया लेकिन प्रशासन ने ध्यान नहीं दिया हलकी विवाद बढ़ता देख प्रशासन ने भी पूरे मामले में दखल दिया मामले को सुलजाते हुए प्रशासन ने दलित परिवारों को अपने खेतों को गैर क्रिशी भूमी में बदल कर घर बनाने की अनुमती दे दी लेकिन हार्दिक के ट्वीट से दलितों का गुस्सा काफी बढ़ गया खबर है कि ये लोग हार्दिक की अपमान जनक टिपणी के खिलाफ जिला प्रशासन को एक ग्यापन सौपने की तयारी में है प्रशासन के दक्षल से दलितों का विरोध भले ही थम गया हो लेकिन वो हार्दिक के खिलाफ खड़े होने का मन बना चुके है ऐसे में देखना दल्चस्थ होगा कि दलितों का हार्दिक विरोध क्या गुल खिलाता है इंडिया न्यूस वाइरल की रेपोर्ट